Hi, welcome to my channel जिसका जो नाम है that is i-biology okay i-biology तो आज जो है हम बात करने वाले हैं जो पहला जो चैप्टर है या कहेंगे पहला जो यूनिट है, ठीक है ना, आपकी एलेवेंथ टेक्स्ट बुक का, तो जिसको जो है हम पार्ट वाइज कवर कर लेंगे इन दिस वीडियो। तो starting from this from this very chapter, तो आप लोग जो है देख सकते हो diversity in the living world. तो अगर आप लोगों को जो है सेल सिलेबस वगैरह जो है वो जानना है तो आप मेरी जो है प्रीवियस वीडियो देख सकते हो, जिसमें मैंने जो है आपके सिलेबस के बारे में थोड़ी बहुत जो है डिस्क्रिप्शन जो है वो दी है। तो there you can know about your syllabus and आप लोगों को जो है वहाँ पे ये भी पता चलेगा कि कौन से चैप्टर्स जो है वो ज़्यादा मायने रखते हैं फ्रॉम NEET पर्सपेक्टिव। हालांकि सारे चैप्टर्स जो है वो इम्पोर्टेंट है क्योंकि हर एक चैप्टर से जो है क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, but there are some chapters from which more than हम कहेंगे टू थ्री फोर और इवन फाइव और even six और seven questions have been asked if you will check the previous papers of NEET. तो यहाँ पे जो है लेट्स सी कि हम जो है क्या कर पाएंगे। तो diversity in the living world, let's start this chapter. तो हाँ देखो, अगर आप देखोगे इस यूनिट का जो नाम है that is diversity in the living world, okay, जिसमें जो है हमें करीबन करीबन जो है चार चैप्टर्स है। तो इन चार चैप्टर्स को जो है आप लोग देख सकते हो। ये जो है chapter number second, first, second, likewise third and fourth chapter is there, okay. तो चैप्टर नंबर फर्स्ट जो है द लिविंग वर्ल्ड है, second biological classification, third and fourth is on your screen, you can check it. तो हम जो है स्टार्ट करेंगे from this very first chapter, okay. तो लेट्स स्टार्ट दिस. एंड आप लोगों को जो है अगर आप लोगों के पास टेक्स्ट बुक है तो ठीक, उससे जो है खोल के बैठिए आप। तो अगर नहीं है तो then after you should get it from the market. तो जो N C E R T text book है एलेवेंथ की बायोलॉजी, तो हम जो है पेज नंबर फर्स्ट से जो है स्टार्ट करेंगे, then after we will move on. Page number first in terms कि आपका जो ये चैप्टर नंबर फर्स्ट है इसका जो पहला पेज है यहाँ से जो है हम स्टार्ट करेंगे टू द ट्वेल्थ लास्ट का जो उसका पेज है, ट्वेल्थ टेक्स्ट बुक की जो लास्ट का पेज है, ठीक है ना? वहाँ पे जो है we will stop okay तो उसके बाद भी जो ठीक लगेगा for example to take some objectives वो तो वैसे भी मैं चैप्टर के साथ साथ ही जो है uh, लेने वाला हूँ। तो let's first start from this then after जो है हम बाकी चीज़ें भी देखेंगे ओके तो chapter first the living world देखो, अगर आपके पास बुक है तो खोल लीजिए उसको एंड चेक it तो आप लोगों को जो है ये मिलेगा। तो देखो अब ये जो लिविंग वर्ल्ड है, अगर आप लोगों को जो है पता है कि इस लिविंग वर्ल्ड में जो है एक चीज़ है that's uniqueness ठीक? यूनिकनेस ठीक है ना? यूनिकनेस किन में? ऑर्गेनिजम्स में, ठीक है ना? तो अगर आप देखो देखोगे from bacteria from bacteria to higher organisms ठीक? हायर ऑर्गेनिजम्स कौन से? फॉर एग्जांपल मैमल्स ठीक है ना? सबसे हायर ऑर्गेनिजम्स है। तो यहाँ पे जो है आप लोगों को हर एक किंगडम में जो है इन नंबर ऑफ़ ऑर्गेनिजम्स मिलेंगे, ठीक है ना? और अगर आप देखोगे उन ऑर्गेनिजम्स को क्लासीफाई किया गया है, ठीक है ना? एंड अगर आप देखोगे कि scientists have used so many uh, characteristics or uh, we can say they have used uh, so many criteria uh, कि वो जो है इन ऑर्गेनिजम्स को जो है क्लासीफाई करेंगे। तो when we talk about such characteristics तो यहाँ पे जो है हमें पता चलता है कि कितनी डाइवर्सिटी है, आपको कितने कैरेक्टर्स इस्तेमाल करने हैं। एंड मोर ओवर ये जो ऑर्गेनिजम्स का नंबर है ये इतना है कि आप लोग ऐसे सोच सकते हो कि जितने दुनिया पे ऑर्गेनिजम्स है उसका जो है फ्यू परसेंट मतलब कुछ थोड़ा सा जो है हमने डिस्कवर किया है, थोड़ा बहुत डिस्क्राइब किया है। एंड जो ये डिस्कवर्ड है इसमें भी अभी बहुत कुछ ऐसा है जिसको डिस्क्राइब करना बाकी है। तो हर साल जो जो है करीबन करीबन थाउजेंड्स में जो है स्पीशीज़ डिस्कवर होती है, खाली डिस्कवर होती है। डिस्क्राइब करना, बाद में उनकी इकोलॉजी को जानना, उनके बिहेवियर को जानना, उनकी एनाटॉमी फिजियोलॉजी को जानना, वो तो that stands वो ऐसे मैं कह सकता हूँ कि वो तो एक बाद में अलग ही साइंस है, बट फ़र्स्ट टू डिस्कवर, ठीक है। तो इसी तरह से जो है अगर आप देखोगे ये जो सब्जेक्ट है what we called as the biology, ये जो है it is the science of life forms. किनका है? लाइफ फॉर्म्स, ठीक है ना। तो एंड लिविंग प्रोसेसेस, ये दोनों चीज़ें जो है आप लोगों को जो है थोड़ा बहुत क्लियर हुई होगी। देखो मैंने तो आप लोगों को कहा कि from bacteria isn't to higher organisms, bacteria से स्टार्ट करो आप हायर ऑर्गेनिजम्स, ठीक है ना। तो आप देखो कितने ऑर्गेनिजम्स आते हैं, ठीक है ना। लाइकवाइज इनमें कितने फॉर्म्स पाए जाते हैं, ठीक है ना? एंड हर एक ऑर्गेनिज्म का जो है अपनी जो है लाइफ प्रोसेस होती है, ठीक। लाइफ प्रोसेस अगर आप लोगों को याद होगा तो आप लोगों ने जो है टेंथ में पढ़ी है, तो आपके टेंथ की बायोलॉजी पार्ट का जो है पहला ही यूनिट है that's life process. वहाँ पे जो है आप लोगों ने पढ़ा होगा उस चैप्टर में बहुत सारी प्रोसेस, फॉर एग्जांपल जैसे कि डाइजेशन वगैरह, रिप्रोडक्शन, रेस्पिरेशन, ठीक है ना, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो एक तो ये है कि नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स है that's we have life forms there, and दूसरा जो है हर एक फॉर्म का जो है अपनी लाइफ प्रोसेस होती है, इजंट। सो बायोलॉजी जो है हम कहते ही इसी को है, it is the science of life forms and living processes, ठीक है ना। तो लाइकवाइज अगर आप इसमें देखोगे you will find here societies, for example अगर आप हिस्ट्री को जो है चेक करोगे, ठीक, you will find जो हमारे एंसेस्टर्स थे, ठीक, जो हमारे क्या थे, एंसेस्टर्स थे, उनने भी जो है अपने एनवायरनमेंट पे जो है नज़र डाली है, कुछ ऑर्गेनिजम्स को जो है डिफ़ाइन किया है, कुछ के बारे में जो है जान लिया है, एंड कुछ ऑर्गेनिजम्स का जो है सोचा है कि इनको कैसे इस्तेमाल किया जाए, एंड फाइनली उनको जो है इस्तेमाल किया है, ठीक है ना। एंड द प्रोसेस कंटिन्यूस, ठीक है ना। अब जो है ये जो करंट एरा है, आप लोगों को तो पता ही है कि टुडे हम कितने ऑर्गेनिजम्स का जो है इस्तेमाल कर पाते हैं फॉर डिफरेंट जो है सर्विस के लिए। For example there are so many bacteria, ठीक है ना, सो मेनी बैक्टीरिया जिनसे जो है हम एंटीबायोटिक्स जो है हासिल करते हैं। क्या हासिल करते हैं? एंटीबायोटिक्स। तो लाइकवाइज जो है अगर आप देखोगे there are so many bacteria जिनको जो है हम जेनेटिक रिसर्च में जो है या बायोटेक्नोलॉजी में जो है उनको इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। तो ये जो है बायोटेक्नोलॉजी जो है आप लोग जो है ट्वेल्थ में पढ़ोगे कि कैसे जो है हम डिफरेंट माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का जो है इस्तेमाल करते हैं to get some desired products, ठीक है ना। तो one of the example is insulin इंसानों के लिए, ठीक है ना। तो गरज क्या है कहने का यहाँ पे कि ये जो हमारे इर्द गिर्द जो ये ऑर्गेनिजम्स है, ठीक है ना, इनका जो है इंसान को इनके बारे में जो है पहले ही पता था कि कुछ हद तक, कुछ हद तक कि इनका जो है इस्तेमाल कैसे किया जाए। तो एंड आहिस्ता आहिस्ता से जो है इस इस्तेमाल करने में जो है उन्होंने नई नई जो है नए नए मेथड्स जो है वो डिस्कवर किए। एंड फाइनली जो है आज अपने करंट एरा, ये जो करंट एरा है इसमें आप जो है देख पाते हो कि today how in in which pattern we are going to use such living organisms, ठीक है ना, अपने बेनिफिट के लिए, अपनी सोसाइटी की बेनिफिट के लिए। बट एक बात जो है यहाँ पे आप लोगों को जो है नज़र रखनी है। देखो कुछ ऑर्गेनिजम्स तो ऐसे हैं जो डिस्कवर, डिफाइंड, जिनका यूज़ वगैरह जो है उनके बारे में जो है हमें पता है, ठीक है ना। बट जितना पता है वो उतना नहीं है, ठीक है ना, उतना नहीं है कि हम जो है आगे जाके जो है इस लाइफ का जो है ज़्यादा जो है इस्तेमाल, इस लाइफ में जो है इनका जो है ज़्यादा इस्तेमाल कर पाएंगे, ठीक है ना। सो this the reason कि ये जो मैन है, ठीक, तो इसने जो है रिसर्च कंटिन्यू की to discover these life forms and try to describe the life processes, ठीक है ना। तो this is the reason कि ये जो एंथ्रोपोसेंट्रिक व्यू है, ठीक है ना, इस पे जो है बायोलॉजी रह नहीं सकती है। ज़रूरी है कि ये जो बायोलॉजी है ये आगे जाके प्रोग्रेस करे, सो that कि ये जो सब्जेक्ट है बज़ात खुद जो है कामयाब रह पाए, ठीक है ना। तो आप लोगों को तो पता ही है बायोलॉजी कैसे जो है वो प्रोग्रेस करेगी व्हेन जो आप पढ़ने वाले हो या जो हम पढ़ने वाले हैं, तो जब हम इसमें जो है रिसर्च इसको पहले पढ़ेंगे, then after we will go for research and research से जो है नए नए जो है डिस्कवरीज, इनोवेशंस, ठीक है ना, इन्वेंशंस, उनको जो है हम uh, जो है what to से उनका जो है हम इस्तेमाल कर पाए, ठीक है ना, या उनको जो है हम लाहे अमल में जो है ला पाए, ठीक है ना। सो लाहे अमल मीन्स ट्राई टू यूज़, ठीक है ना। तो लाइकवाइज सो अगर आप देखोगे पिछले सौ, दो सौ या तीन सौ साल से जो है क्या चल रहा है, तो systematic and monumental description of life forms जो है इसको ब्रॉट इन किया गया आउट ऑफ नेसेसिटी, ठीक है ना। Detailed systems of identification, nomenclature and classify classification की जो है उसको जो है यूटिलाइज़ किया गया, ठीक है ना। सो यहाँ पे जो है अब नई नई टर्म्स जो है हमारे पास आ रही है, that's identification, nomenclature and classification, ठीक है ना। देखो अभी जाके जो है ये जो पहला पहली स्लाइड जो है, अभी जाके आप लोगों को लग रहा है कि something is here which you people think may or may not be important, ठीक है ना। बट एज ए रूल सिनस की जो है हमने पहला पेज उठाया है तो पहले पेज से ही स्टार्ट करना है। एंड uh, आप लोगों को तो पता ही है टेक्स्ट बुक का जो है हर एक कॉर्नर जो है वो इम्पोर्टेंट है। पेज की तो बात ही नहीं है, ठीक है ना? तो this the reason हमने जो है पहले पेज से स्टार्ट किया है एंड पहली लाइन से स्टार्ट किया है, ठीक है ना? एंड जहाँ जहाँ पे मुझे लगता है कि एग्जामिनर जो है वो कुछ कर सकता है, क्या कर सकता है, ऑब्जेक्टिव बना सकता है, तो मैंने जो है वो सब कुछ जो है एक्सट्रैक्ट किया है आपकी बुक से, सो that कि कुछ छूट ना जाए, ठीक है ना? तो this is the reason थोड़ी बहुत जो है यहाँ पे हिस्ट्री चल रही है, हिस्ट्री से जो है हम फ़ौरन जो है फ्यूचर में फ्यूचर में चले जाते हैं या फ्यूचर से जो है वापस हिस्ट्री में चले जाते हैं, ठीक है ना? सो या करंट एरा में आ जाते हैं। So a bit here we have to, इसने जो है ऐसे ही डिस्क्राइब किया एंड हमें भी जो है थोड़ा बहुत जो है ऐसे ही चलना है टिल कि हम जो है उस बात पे पहुंच जाए जो हमें डिस्कस करनी है, ठीक है ना? तो फिलहाल के लिए सुनो आप, तो देखते हैं कि हम जो है क्या कर पाएंगे आगे आगे जो है ये लेक्चर कितना इंटरेस्टिंग जो है वो होता जाएगा। तो बात चली थी अब यहाँ पे जो है आइडेंटिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर एंड क्लासिफिकेशन की, ठीक है ना? तो अगर आप देखोगे आपके आने वाले चैप्टर्स में जो है हम इन्हीं चीज़ों से जो है डील कर लेंगे। Identification simply to identify an organism, ठीक है ना? Simply to identify an organism. For example आप लोगों को जो है वो पता ही होगा कि जो हमारे पास किंगडम्स है, ठीक है ना, नाइन्थ से पढ़े आ रही हो, हमारे पास जो है किंगडम, किंगडम्स जो है फॉर एग्जांपल मोनेरा, ठीक, Protista, likewise fungi, likewise Plantae, likewise Animalia, ठीक। तो हमारे पास ये जो है पांच आए, हाँ, तो ये जो हमारे पास पांच किंगडम्स है, वायरस तो पेंडिंग है, that is सब, वो जो है एक सेपरेट मसला है, ठीक है ना। तो हमारे पास ये जो है पांच किंगडम्स आए, that is kingdom Monera, Protista, Fungi, इसी तरह प्लांटी एंड एनिमलिया, ठीक है ना। तो इनमें से जो है you will find a number of organisms are here. कौन से ऑर्गेनिज्म? लिविंग ऑर्गेनिजम्स, ठीक है ना। ऑर्गेनिज्म लिटरली मीन्स बॉडी। जब मैं ऑर्गेनिज्म कहता हूँ ना तो literally it means body. And when we say living organism तो अब आप लोगों को जो है पता ही होना चाहिए कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है ना। तो अब देखो जो लिविंग ऑर्गेनिज्म मोनेरा से बिलोंग करते हैं उनको आप कैसे डिस्टिंग्विश करोगे फ्रॉम the protista, और किस ऑर्गेनिज्म, अगर फॉर एग्जांपल आप किसी ऐसे ऑर्गेनिज्म को डिस्कवर करते हो जो कि सिंगल सेलड है, तो ये जानने के बाद कि ये सिंगल सेलड है कौन से फाइला में, कौन से किंगडम में जो है डालोगे, एंड then after kingdom में डालने के बाद जो है आप कौन सा क्राइटेरिया इस्तेमाल करोगे to further classify that organisms और that organism, ठीक है ना, ताकि आप जो है उससे अंडर डिफरेंट फाइला जो है या डिफरेंट क्लास में या डिफरेंट जो है स्पीशीज़ से जो है एक तो डिफ्रेंशिएट कर पाओगे एंड किसी कैटेगरी अंदर जो है उसे रख पाओगे, ठीक है ना। तो this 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 what the identification is, ठीक है ना। एंड आइडेंटिफाई करने के बाद जब आप यहाँ तक पूछे ये तो ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो मोनेरा से बिलोंग करता है, then after you have to go for the for for the next step, that is the nomenclature, ठीक है ना। आपको जो है इसे नाम देना है। फॉर एग्जांपल ये देखना है ये किस स्पीशीज़ से बिलोंग करता है, किस जीनस से बिलोंग करता है, अकॉर्डिंगली जो है बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के हिसाब से जो है आप नाम दे सकते हो। And like and so is the case with the classification, ठीक है ना, कि आपने ये जो दो स्टेप्स किए कैसे किए, ठीक है ना, कौन से क्राइटेरिया इस्तेमाल किए, क्यों किए, ठीक है ना, all that things will be दिया, ठीक है ना, जिनको जो है आप इस्तेमाल करते हो। तो इस स्लाइड में जो है आप लोगों के लिए अब ब्रीफली क्या है कि बायोलॉजी जो है ये है क्या। It is the science of life forms and living process. Life forms तो आप लोगों को पता चला कि जितने भी दुनिया पे जो है लिविंग ऑर्गेनिज्म है, ठीक है ना, उनकी जो अलग अलग ऑर्गेनिज्म की जो यूनिकनेस है, ठीक है ना, एंड ये जो यूनिकनेस है यही डाइवर्सिटी है, ठीक है ना, एंड हर एक ऑर्गेनिज्म की जो है अपनी लाइफ प्रोसेस होती है, ठीक है ना। So we can say biology is the science of life process and living uh, life forms and living process, ठीक है ना। तो प्रोसेस में जो है डिफरेंट uh, जो है फॉर एग्जांपल डिफरेंट प्रोसेस आते हैं, for example there is digestion, respiration, excretion, nutrition, ठीक है ना, एंड ऑल that things जो है uh, जब आप इनको पढ़ते हो, लाइफ फॉर्म्स को पढ़ते हो, then this ये जो सब्जेक्ट है uh, इसको जो है हम नाम देते हैं बायोलॉजी, ठीक है ना। सिंपल, जब आप लाइफ फॉर्म्स को पढ़ते हो एंड इन लाइफ फॉर्म्स में जो लाइफ प्रोसेस है या जो लिविंग प्रोसेस है, ठीक है ना, उनको पढ़ते हो, then we called this subject as the biology, ठीक है ना। So bio means life and logy means study, ठीक है ना, स्टडी ऑफ लाइफ, ठीक। लाइकवाइज तो ये भी जो है यहाँ पे आप लोगों को पता चला कि ये जो इंसान है, ठीक, जो मैन है, डिफरेंट लाइफ फॉर्म्स के बारे में जो है ये अवेयर था ही, ठीक है ना, लॉन्ग एगो। तो कुछ का इसने इस्तेमाल सीखा, तो कुछ का नहीं पता था, ठीक है ना। तो with the passage of time जो है हम डिस्कवर करते गए। क्यों? क्योंकि अपनी जो है यूज़ के लिए, अपने बेनिफिट के लिए जो है हम डिस्कवर करते गए, रिसर्च करते गई, इन्वेंशंस, इनोवेशंस वो सब कुछ करते गई, ठीक है ना, ताकि हम जो है अपनी सोसाइटी को जो है बेहतर फ़ायदा पहुंचा सके एंड इनका जो है भरपूर इस्तेमाल कर सके, ठीक है ना। इस्तेमाल वो भी कैसे कर सके, अगर आप आज देखोगे तो सस्टेनेबल यूज़ किया जाता है, ठीक है ना, वो भी है, आगे जाके देख लेंगे। तो इसी तरह से जो है कि इस एंथ्रोपोसेंट्रिक व्यू पे ना रहते हुए बायोलॉजी जो है ये आगे मूव करने लगी एंड ये जो है लाइफ फॉर्म्स के डिस्क्रिप्शन के बारे में जानने लगी, इनको आइडेंटिफाई करने लगी, इनको, इनका जो है इनको जो है नॉमेनक्लेचर देने लगी एंड इनकी जो है क्लासिफिकेशन जो है वो करने लगी। ठीक, तो यहाँ पे जो है आप लोगों ने फ्यू पॉइंट्स जो है वो कंप्लीट किए। तो साइड में नज़र डालते हैं तो आप देखोगे the living world chapter second biological classification, ठीक है ना। तो likewise plant kingdom and animal kingdom, जो कि हम इस यूनिट के अंदर जो है डिफरेंट चैप्टर्स को कवर करने वाले हैं। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे एंड देखते हैं कि what we will do दिया। ठीक, तो देखो तो <clears throat> आपकी जो है बुक ने मेंशन किया है, the biggest spin of such studies was the recognition of the sharing of the similarities among living organisms both horizontally and vertically. ठीक है ना, that all present day living organisms are related to each other and also to the organisms that ever lived on this earth. ठीक, तो आप लोग जो है यहाँ पे देख सकते हो। देखो एक बात तो क्लियर ही है, ठीक है ना, अगर आप डिफरेंट लाइफ फॉर्म्स पे नज़र डालते हो, ठीक, डिफरेंट लाइफ फॉर्म्स पे जो है नज़र डालते हो, आपको कुछ ऐसी चीज़ें मिलती है जो कि जो है कॉमन है, ठीक है ना, इनमें जो है कुछ सिमिलैरिटीज़ है, ठीक, एंड लाइकवाइज इनमें जो है कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं जो कि सिमिलर है नहीं, ठीक है ना। तो दो चीज़ें यहाँ पे उभर के आती है, वन is similarity, ठीक, वन is similarity, ठीक है ना, हाँ, एंड दूसरी जो है यहाँ पे जो है उभर के आती है कि ये जो सिमिलैरिटी है या तो ये आप जो है हॉरिजॉन्टली देख सकते हो या तो जो है आप वर्टिकली देख सकते हो। फॉर एग्जांपल वर्टिकली कैसे देख सकते हो एंड हॉरिजॉन्टली जो है वो कैसे देख सकते हो, ठीक है ना। तो मान लो कि आपके पास जो है डिफरेंट लाइफ फॉर्म्स है, ठीक ठीक। फॉर एग्जांपल अगर आप लोगों ने सुना है डीएनए रेप्लिकेशन, ठीक है ना, तो across the kingdom Monera you will find कि करीबन करीबन जो है सारे ऑर्गेनिजम्स इनकी जो प्रोसेस ऑफ रेप्लिकेशन है that is बहुत एक्सटेंट तक, करीबन करीबन जो है 99.9%, ठीक है ना, even I can say 100% वो जो है सिमिलर है, ठीक। तो लाइकवाइज जो है आप अगर देखोगे कि the process of digestion the process of digestion in lower organisms higher organisms and in some single celled organisms ठीक है ना? वो भी करीबन करीबन जो है, जब हम डाइजेशन कहाँ पे एट the जो है एंजाइमेटिक लेवल पे देखते हैं, जब एंजाइम्स जो है प्रोडक्ट्स को तोड़ते हैं तो वो भी जो है करीबन करीबन जो है, वो भी सिमिलर है, ठीक है ना? बट बट विद this आप लोगों को जो है ये भी याद रखना चाहिए कि there is a lot of differences between the organisms as well ठीक है ना? सिमिलरिटीज़ तो है, ठीक है ना? चाहे वो हॉरिजॉन्टल हो या वर्टिकली हो, ठीक? तो लेकिन जो है डिफरेंसेस भी है, ठीक है ना? क्या है वो डिफरेंसेस कैसे उनको जो है इस्तेमाल किया जाए, आगे जाके तो हम देखने वाले हैं, ठीक? तो लाइकवाइज कि अगर आप देखोगे कि आज के ऑर्गेनिजम्स के दरमियान जो है आपको सिमिलरिटीज़ भी मिलेंगी डिफरेंसेस भी मिलेंगे एंड लाइकवाइज जो है ये सिमिलरिटीज़ आपको मिलेंगे बिटवीन कि ये जो ऑर्गेनिजम्स आज जो है ज़िंदा है एंड वो ऑर्गेनिजम्स जो in the form of fossil जो है वो प्रिजर्वड है, उनमें भी जो है आप लोगों को कुछ चीज़ें सिमिलर मिलेंगी, ठीक? तो for example for example one of the thing which I would like to discuss here for example bones को अगर हम लिए, ठीक? तो बोन मटेरियल जो है अगर आप देख पाओगे तो किसका बना है? कैल्शियम, ठीक है ना, फॉस्फेट एंड बाकी भी कुछ चीज़ें, ठीक। तो आप अगर ये उन ऑर्गेनिजम्स को उन ऑर्गेनिजम्स में जो है चेक करोगे जिनका जो है आज खाली फॉसिल ही बचा है, ठीक है ना, फॉर एग्जांपल डायनासोरस, एंड आज के ऑर्गेनिजम्स में चेक करोगे तो करीबन करीबन जो है आपको कंपोजिशन जो है वो सिमिलर पैटर्न का मिलेगा। एंड ये जो टिश्यू है, ठीक है ना, ये जो मिनरलाइज्ड टिश्यू है ये उस वक्त भी एग्जिस्ट करता था और आज भी एग्जिस्ट करता है, ठीक। लाइकवाइज आप लोगों को जो है डाइजेशन प्रोसेस उस वक्त की अगर आप को मिलेंगी, ठीक है ना, तो करीबन करीबन जो है वो आज भी जो है एग्जिस्ट करते हैं। तो इसका मतलब ऐसा है कुछ कि टुडे we have something जो ऑलरेडी प्रेजेंट था। तो इसका मतलब ये भी है कि अगर आपको आज का कोई ऑर्गेनिज्म फॉसिल रिकॉर्ड में नहीं मिलता है, then it also means that कि शायद ये ऑर्गेनिज्म उन ऑर्गेनिज्म से जो है इवॉल्व हो चुका है, ठीक। अभी थोड़ा आप लोगों को मुश्किल लगेगा कि ये समझना मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है ना, कि जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में एवोल्यूशन भी कहते हैं। बट बिलीव मी आगे जाके जो है टर्म्स जो है और क्लियर होती जाएगी। एंड फ़िलहाल के लिए जो है हम जो है आगे चलेंगे। So in this unit let's try to know या let's try to get a description जिसमें जो है classification of animals plants from a taxonomist perspective से जो है वो हम कोशिश करेंगे जानने की, ठीक। तो let's see. देखो, जब आप अपनी टेक्स्ट बुक की नेक्स्ट पेज पे जो है वो चले जाओगे तो आप लोगों को जो है करीबन करीबन जो है नेक्स्ट <clears throat> मान लो पेज नंबर सेकंड ही, ठीक है ना, तो आपको जो है एक तो ये फोटोग्राफ आपको मिलेगा वहाँ पे, ठीक है ना, एंड साइड में जो है ये डिस्क्रिप्शन मिलेगी, ठीक है ना। देखो, जैसे मैंने पहले कहा कि ईच एंड एवरी, याद रखना, each and every, okay, corner of your text book is important and जितना भी उसमें है ना वो सब कुछ इम्पोर्टेंट है, रिमेंबर it, ठीक। सो this the reason कि उस पेज नंबर के बाद जो पेज आता है we have to take that, yes. तो ये जो फिगर है, ये जो यहाँ पे इमेज है, ये अर्नेस्ट मायर की है, ठीक है ना। मेयर जो है एक बहुत बड़ा साइंटिस्ट था जिसे Darwin of the twentieth century भी कहा जाता है, ठीक, Darwin of the twentieth century, ठीक है ना। तो मेयर की जो एक बुक है इसकी सिस्टमैटिक ज़ूलॉजी जो है वो करीबन करीबन जो है उसके वीडियोस जो है आज बन रहे हैं, टेक्सोनॉमी की बुक है यहाँ जिसे हम आज सिस्टमैटिक्स कहते हैं, आ, उसकी वीडियोस जो है बन रही है जो कि मेयर ने खुद लिखी है, मेयर एंड दूसरा ऑथर है उसका अशलॉक, तो उसकी भी वीडियोस आने वाली है, but that's not for you people, जो भी एलेवेंथ ट्वेल्थ में पढ़ रहा है उसके लिए तो है नहीं, ठीक है ना। That's for जो कॉलेज स्टूडेंट्स हैं एंड जो यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स हैं या जो रिसर्च कर रहे हैं उनके लिए है, ठीक। तो मेयर के बारे में जो है थोड़ा बहुत जान लेते हैं। देखो मेयर जो है आप देख सकते हो 1904 टू 2004, 2004 में जो है इसकी डेथ हुई, 1904 में जो है इन्होंने जो है जन्म लिया है, ठीक। So born on fifth July 1904 in Kempten Germany, ठीक है ना। तो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी एवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट थे, द जिससे नाम दिया गया था, जिसे नाम दिया गया later on the Darwin of the twentieth century, ठीक है ना। तो मान लो कि अगर NEET में जो है ये पूछा जाता है which one of the following scientist is also known as the Darwin of the twentieth century तो क्या आए, आ जाएगा फिर आंसर? ठीक, मेर। सो, यहाँ पे जो है ऑब्जेक्टिव बेशक बन सकता है एंड बहुत ही अच्छा ऑब्जेक्टिव है। मायर जो है इसने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी को जो है ज्वाइन किया Harvard faculty of arts and science in 1953 कब ज्वाइन किया? 1953 and retired in 1975 assuming the title क्या टाइटल मिला इसे? Alexander Agassiz professor of zoology emeritus ठीक? तो ये बात याद रखना कि कौन से साइंटिस्ट को Alexander Agassiz professor of zoology emeritus मिला था। ठीक है ना? ये टाइटल मिला था इनको। तो किसको मिला था? मेयर को। ठीक है ना? He also pioneered the currently accepted definition of biological species ठीक है ना? तो मैंने जो आप लोगों के साथ थोड़ी बहुत अभी बात छेड़ी थी इवोल्यूशन के बारे में, ठीक है ना? तो जब आप वहाँ पे पहुँच जाओगे, तब जो है हम कोशिश करेंगे डिफाइन वहाँ पे क्या अभी जो है आने वाले आपके एक दो चैप्टर्स है, उनमें जो ही जो है हम स्पीशीज़ टर्म को जो है डिफाइन करने वाले हैं, ठीक? स्पीशीज़ टर्म को जो है हम डिफाइन करने वाले हैं। तो ये जो बायोलॉजिकल स्पीशीज़ कॉन्सेप्ट है, ये भी जो है मेयर ने दिया है। He almost single handedly made the origin of species diversity the central question of evolutionary biology that is that it is today ठीक है ना? देखो, और एक कॉन्सेप्ट जो है, इन्होंने जो है आ, आ, आप यहाँ पे देख सकते हो ओरिजिन ऑफ़ स्पीशीज़ डाइवर्सिटी ठीक है ना? ये जो स्पीशीज़ डाइवर्सिटी है, ये कैसे उभर के आई, इसको जो है एक सेंट्रल क्वेश्चन बना, बनाया, ठीक है ना? किसका? इवोल्यूशनरी बायोलॉजी का, ठीक है ना? हम देखेंगे ये ओरिजिन ऑफ़ स्पीशीज़ डाइवर्सिटी आगे जाके क्या है, कैसे कि जो डार्विन की जो थ्योरी है उससे ज़बरदस्त तरीके से जो है आज इस्तेमाल किया जाता है। And also widely regarded as the triple crown of biology ठीक है ना? सो यहाँ पे जो है आप देख सकते हो कि ये जो अर्नस्ट मायर है also known also regarded as triple crown of biology ठीक, क्यों? क्योंकि इनको जो है तीन अवार्ड्स मिले थे। ठीक है ना? याद रहेगा ना यहाँ तक? ट्रिपल क्राउन ऑफ़ बायोलॉजी इनको जो है तीन अवार्ड्स मिले थे। The Balzan prize in 1983 पहला award. The international prize for biology in 1994 so पहला अवार्ड कब? 1993 में। दूसरे अवार्ड कब? 1994 and Crafoord prize in 1999 ठीक है ना? तो यहाँ पे जो है तीन डेट्स जो है आप लोगों को जो है ज़बानी याद रखनी है। एक 1983, 1994 एंड 1999 ठीक? सो यहाँ पे जो है हम जो है इनको हाईलाइट करेंगे। वन is 1983 ठीक? 1994 हाँ and third one is 1999। देखो मेरे लिए तो ये तीन चीज़ें जो है उतनी इम्पोर्टेंट है नहीं, ठीक है ना। इसको कब कौन सा प्राइज़ कब मिला, ठीक है ना, 1983 में पहला, 1994 में जो है दूसरा, एंड 1999 में जो है तीसरा, ठीक है ना, triple crown. But from the examination point of view आप लोगों को जो है ये तीनों चीज़ें जो है याद रखनी है। तो अगर आप देखोगे बल्जन प्राइज़, ठीक, तो अगर आप देखोगे जो है the first prize, इसको जो है हाँ बल्जन प्राइज़ जो है कब मिला था इनको, it was 1983, ठीक। लाइकवाइज जो है दूसरा प्राइज़, हाँ the international prize for biology, ठीक है ना, इंटरनेशनल प्राइज फॉर बायोलॉजी कब मिला था बताओ, 1994 में, ठीक। एंड तीसरा प्राइज, प्राइज जो है वो आप देख सकते हो क्रेफोर्ड, क्रेफोर्ड, ठीक है ना, क्रेफोर्ड प्राइज कब मिला था, तो 1999, ठीक है ना। ये जो है तीनों प्राइजेस जो है आप लोगों को जो है याद रखने हैं। तो पहला बल्जन कब 1983, दूसरा इंटरनेशनल प्राइज फॉर बायोलॉजी कब मिला था 1994, and third one is Crafoord prize कब मिला था 1999 में, ठीक है ना। तीन प्राइजेस है जो कि जो है मेयर को मिले थे, अर्नेस्ट मेयर को मिले थे। And because of these three prizes इसको, ये जो अर्नेस्ट मायर है, he was widely regarded as the triple crown of biology, ठीक है ना। तो because of these three जो मेयर को जो नाम, ये जो दिया गया था, it was triple crown of biology, ठीक, ठीक। तो यहाँ पे जो है हाँ, Mayr died at the age हाँ of hundred in the year 2004, ठीक है ना। तो कितने साल इसने दुनिया पे बिताए, 100 साल बिताए। अब खुद की सोच लो आप कितने बिताओगे। तो चलो चलते हैं। तो विद this अगर आप लोग देखोगे तो ये वाली स्लाइड इससे पहले वाली स्लाइड एंड इससे पहले वाली स्लाइड, ठीक है ना। करीबन करीबन जो है इसके दो या तीन पेजेस जो है आपकी टेक्स्ट बुक में पहले है, ठीक। जब आप यूनिट, जब आप लोगों ने जो है यूनिट स्टार्ट किया, कौन सा, diversity in the living world, ठीक है ना। जब आपने ये यूनिट स्टार्ट किया diversity in the living world, तो करीबन करीबन जो है दो तीन पेजेस आप लोगों को मिलेंगे जिसमें जो है ये डिस्क्रिप्शन आप लोगों को जो है मिलेगी वहाँ पे, जिसको हमने यहाँ पे जो है ब्रीफली आपके सामने जो है पोस्टुलेट किया या आप लोगों के सामने जो है प्रेजेंट किया, ताकि अगर कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट हो, ऑब्जेक्टिव हो जो नीट में पूछा जा सके तो वो जो है हमें कवर हो जाएगा। रिमेंबर, आप चाहे तो है नोट्स भी बना सकते हो, ठीक है ना, एंड या चाहे तो पीपीटीज भी जो है मुझसे हासिल कर सकते हो, ठीक है ना। आगे जाके जो है हम यहाँ पे नंबर भी रखेंगे, व्हाट्सएप नंबर वगैरह बाकी चीज़ें, ठीक है ना, ताकि आप लोग जो है ग्रुप में जुड़ जाओगे, so that you will get these PPTs also. तो चलो करते हैं मूव एंड पूछते हैं chapter first the living world, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो है chapter first the living world, अब जो है यहाँ से हमारी बायोलॉजी जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो कमिंग ऑन this, तो क्या है living, what do you mean by living, ठीक। या मैं ऐसे कह सकता हूँ, क्या आप लोगों में से कोई लाइफ को डिफाइन कर सकता है, ठीक। तो likewise diversity in the living world में क्या है, इसी तरह टेक्सोनॉमिक कैरेक्टर्स क्या है, इस, इसी तरह टेक्सोनॉमिक एड्स जो है वो क्या है, वो जो है इन सब का जवाब जो है हमें इस चैप्टर में जो है मिलने वाला है। तो let's start. तो ये आप लोगों के लिए जो है मैं क्वेश्चन देता हूँ। देखो हम लोग तो कहते हैं बायोलॉजी, ठीक है ना, बायोलॉजी, बायो मतलब लाइफ एंड लॉगी मतलब स्टडी, ठीक, दो चीज़ें, लाइफ स्टडी, ठीक है। तो बायोलॉजी को जो है लाइफ साइंस भी कहा जाता है, या ऐसे जो है आप लोग देख सकते हो क्यों कहा जाता है। तो अब जो ये लाइफ स्टडी है, देखो इसमें तो दो चीज़ें आती है, एक तो लाइफ आती है, ठीक, एंड दूसरी तो स्टडी। स्टडी तो सब लोगों को पता ही है क्या, लेकिन ये जो लाइफ है, ज़रा आप लोग ये बताओ कि ये लाइफ है क्या, आप इस लाइफ को जो है डिफाइन कैसे कर सकते हो। जो भी ये वीडियो देख रहा है कोशिश कर लो एक मिनट के लिए कि आप जो है लाइफ को कैसे डिस्क्राइब कर सकते हो, किस चीज़ को आप कहोगे कि ये जो है ये ज़िंदा है, या जो ये ज़िंदा है, what does it mean, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो है let's try to understand it.
अगर आप लोगों ने सोचा तो ठीक, अगर ना सोचा तो थोड़ा बहुत जो है पास कर सकते हो, क्योंकि यहाँ से आगे जो है ना चैप्टर जहाँ से ये स्टार्ट हुआ, अब जो है हम दलील कुछ कहने वाले नहीं हैं, क्योंकि अब जो है हमारा मटेरियल, ओरिजिनल मटेरियल जो है वो स्टार्ट हो गया है। So this the reason we need to move ahead and that too at a good speed, ठीक है ना। सो, अब देखो हम सब लोगों को जो है पता है इस यूनिवर्स में जो है टिपिकली टिपिकली जो है दो चीज़ें एग्जिस्ट करती है। कुछ ऐसी चीज़ें जो है जिनको हम नाम देते हैं लिविंग, ठीक, एंड कुछ ऐसी चीज़ें जिनको हम नाम देते हैं नॉन लिविंग, ठीक। कुछ ऐसी चीज़ें जिनको हम नाम देते हैं लिविंग एंड कुछ ऐसी चीज़ें जिनको हम नाम देते हैं नॉन लिविंग। लिविंग चीज़ें जो है हम कहते हैं कि they are living because they possess life, ठीक है ना, दे पॉजेस लाइफ। अब बात यह है कि what do you mean by life, ठीक है ना, ये है क्या, या सिंपली कि ये जो है ज़िंदा चीज़ें जो है ये है क्या। तो typically we recognize life by what the living things do and may be defined as the state or quality that distinguishes living organisms from dead ones. तो हम कहते हैं कि ये जो लाइफ है ये कुछ ऐसी चीज़ है जो हमें डिस्टिंग्विश करे दो चीज़ों के दरमियान, किसके, एक तो लिविंग एंड दूसरा जो है नॉन लिविंग। इनके दरमियान जो है अगर हमें डिस्टिंक्शन कोई ऐसी चीज़ डिस्टिंक्ट करती है या करवा देती है तो हम जो है उस चीज़ को नाम देंगे लाइफ। लेकिन अब देखो जो है पंगा है, अगर मैं अब आप लोगों से ये बात कहूँ कि ये है क्या फिर ये चीज़, ठीक है ना, ज़रा इसे डिफाइन करके दो, तो अगेन it becomes जो है ये बज़ाती खुद क्वेश्चन बन जाता है फिर, ठीक है ना। तो ऐसे हम कह सकते हैं characterized by some of the properties and processes that are associated with it and are as। देखो जब अब हम ये बात कहते हैं कि चलो ठीक है हमने माना कि ये लिविंग है, कुछ ऐसे कैरेक्टर्स बताओ जिनके बिना पे जो है मैं अब इस चीज़ को डिस्टिंग्विश करूँ फ्रॉम the non living, ठीक है ना। तो आप लोगों के जहन में भी जब मैंने क्वेश्चन पूछा था कि क्या है ये लिविंग ऑर्गेनिज्म, तो आप लोगों ने सोचा होगा लिविंग ऑर्गेनिज्म कोई ऐसी चीज़ है जो ग्रोथ कर पाए, जिसकी डेवलपमेंट हो पाए, जिसका सेल, जिसके जिसमें सेल पाई जाए या जो सेल्स का बना हो, ठीक है ना। लाइक वाइज जो रिप्रोडक्शन कर पाए, जिसका मेटाबॉलिज्म हो, या लाइक वाइज जो है जिसका होम्योस्टेसिस हो अगर किसी ने सोचा होगा, या जिसकी ज़िंदगी हो या लाइफ साइकिल हो, ठीक। तो हम भी जो है इन चीज़ों को जो है यहाँ पे थोड़ा बहुत कोशिश करेंगे छेड़ने की एंड ये कोशिश करेंगे जानने की कि क्यों ऐसा होता है कि क्यों आज तक बायोलॉजी लाइफ को डिफाइन कर ही नहीं पाई।
बात क्लियर? हालाँकि ये चीज़ें हैं ना हमारे पास, आप देखो, आप इस लिस्ट पे जो है नज़र डालो, ठीक, इस लिस्ट पे नज़र डालो, आप लोगों ने जो भी ये करेक्टर्स पढ़े ये तो लिविंग ऑर्गेनिज्म में पाए जाते हैं of course, and such characters will allow you to distinguish living and non living, ठीक है ना, लिविंग फ्रॉम नॉन लिविंग। ये कैरेक्टर्स जो है आपको मदद करेंगे कि आप डिस्टिंग्विश कर पाओगे लिविंग को नॉन लिविंग में। बट स्टिल मैं कहता हूँ कि लाइफ को जो है हम आज तक डिफाइन ही नहीं कर पाए, ठीक है ना, इन कैरेक्टर्स होने के बावजूद भी। क्यों? थोड़ा बहुत कुछ कर लेंगे जानने की। देखो अब जो पहले टर्म पे आ जाता है that is growth, ठीक है ना, क्या आ जाता है? ग्रोथ। अब बताओ जिसमें ग्रोथ हो, पहले ये बात बताओ ग्रोथ है क्या, ठीक है ना, पहले कुछ कर लेंगे जानने की, what do you mean by growth. तो आप लोगों में से जो है कुछ लोग सोचते होंगे ग्रोथ मतलब कि जब इंक्रीज, जब इंक्रीज इन साइज हो, upward arrow means increase in size, ठीक, जब इंक्रीज इन साइज हो, ठीक है बात, कोई बात नहीं, हाँ, बट इतना जोड़ लो इरिवर्सिबल इंक्रीज इन साइज, ठीक है ना। फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे कोई सेल है, ठीक, इस सेल के अंदर जो है पानी चला गया, ठीक, तो इस सेल का जो है वॉल्यूम जो है वो इंक्रीज हो गया, ठीक। बट अगर ये सेल जो है ना वापस इस पानी को लूज कर पाएगी या लूज करेगी, तब जाके जो है ये वापस छोटी बन जाएगी, ठीक है ना, इसको तो हम ग्रोथ कह नहीं सकते, ये बात याद रखना, ठीक। तो फिर किसको हम कहेंगे ग्रोथ? जब ऐसा कुछ हो जाए कि ये जो ऑर्गेनिज्म है एक बार जो है इसका साइज इंक्रीज हुआ, अब ये जो साइज है ये अब वापस रिवर्स ना हो जाए, या let me first select the colour here, हाँ, तो क्या है कि ये जो ऑर्गेनिज्म है मान लो, ठीक, जब इसका जो है साइज बड़ा हो जाएगा, ठीक है ना, बड़ा होने के बाद ये फिर से छोटा साइज ना बन जाए, ठीक, उसको जो है हम ग्रोथ कहेंगे, सिंपल टर्मिनोलॉजी में, सिंपल भाषा में, ठीक है ना। तो इंग्लिश में कैसे दर्शाएँगे, it is irreversible increase in size. यहाँ तक बात के लिए। अब बात यह है कि चलो मान लिया कि ये जो ग्रोथ है ये इरिवर्सिबल इंक्रीज इन साइज है, एंड ये हो जाती है किन में, लिविंग ऑर्गेनिजम्स में, ठीक, living organisms. But let me tell you कि अगर आप यही मान के चलते हो कि ये लिविंग ऑर्गेनिजम्स में ग्रोथ हो जाती है, नॉन लिविंग में नहीं है, तो फिर आप लोग गलत हो, ठीक। तो नॉन लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो है उनमें भी जो है ग्रोथ हो जाती है। That is irreversible increase in size ठीक है ना? मैंने पहले ग्रोथ को डिफाइन किया ना as irreversible increase in size तो अब मैं कह रहा हूँ कि हाँ ऑफकोर्स लिविंग ऑर्गेनिजम्स में ग्रोथ हो जाती है। भले ही कोई जो है बहुत बड़ा हो जाए या जैसे कि डायनासोर जो है बहुत बड़े या हाथी जो है एलिफेंट्स जो है बहुत बड़ा साइज़ है या वेल्स जो है उनका भी साइज़ बड़ा है। लाइक वाइज जो है माइस है, छोटा साइज़ है या कॉकरोच है, छोटा साइज़ है या बाकी इंसेक्ट्स है या जो है हेड लॉस वगैरह जो है, ठीक है ना, छोटे छोटे साइज़ या इवन बैक्टीरिया जो है डिवाइड करते हैं, फिर एक सेल का जो है साइज़ अटेन करते हैं। मान लिया कि वो ग्रोथ है, कोई बात नहीं, कोई टेंशन नहीं, ठीक है ना, और हो जाती है लिविंग ऑर्गेनिज्म में, क्योंकि जितने भी मैंने नाम लिए वो तो लिविंग ऑर्गेनिज्म ही है। बट अब बात यहाँ पे आई कि फिर मैं क्यों कह रहा हूँ कि नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म में भी ग्रोथ हो जाती है। अगर आप आ, कोशिश करोगे या जस्ट गूगल में जो है सर्च दोगे and you will try to check the height of Himalayan mountains, ठीक है ना, हाइट ऑफ हिमालयन माउंटेन्स, आप लोग देख पाओगे कि पिछले दस साल हाइट जो है इनकी बढ़ती जा रही है, कम नहीं होती जा रही है, ठीक है ना। बहुत सारी चीज़ें ऐसी वहाँ पे भी जो तो हाँ हाइट ऑफ हिमालयन माउंटेन्स ये क्या ये क्या जो है इंक्रीज होती जा रही है। अब देखो दोनों चीज़ों में जो है फिर तो ग्रोथ हो रही है, ठीक, लिविंग ऑर्गेनिजम्स में भी एंड नॉन लिविंग ऑर्गेनिजम्स में भी, ठीक। बट यहाँ पे जो है आप लोगों को एक बात याद रखनी है, देखो एक डिफरेंस मैं जो है आप लोगों को यहाँ पे बता देता हूँ। ये जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स है याद रखना, ठीक है ना, इनमें जो मटेरियल है ना ग्रोथ के लिए, ठीक, उसको ऐड किया जाता है विद इन the body, ठीक, एडिट विद इन the body, ठीक। मान लो कि ये आप हो, ठीक, ये जो है ये आप, पता नहीं कैसा इंसान मैंने बनाया, मैं तो ये तो अजीब सा इंसान बन गया और को पहले रब किए देता हूँ, क्योंकि मैं जो है मैंने जो है ये नया ही लाया है अभी ये सिस्टम, तो प्रॉपरली जो है ये अभी वर्क वर्क तो करता है लेकिन थोड़ा बहुत मुझे भी दिक्कत हो रही है, ठीक। तो मान लो मान लो यही इंसान है हाँ ठीक। तो ए बी के बार जो है इसकी हाइट कुछ है, ठीक, या मान लो कि ये आप हो, ठीक। तो जब आप लोग जो है पाँच साल के थे, फाइव इयर्स ओल्ड, ठीक, आज जो है आप करीबन करीबन जो है एटीन ईयर्स ओल्ड हो, मान लो, मान लो, ठीक है ना, कोई कम भी होगा कोई ज़्यादा भी होगा, बट I will consider कि आप लोग जो है आज एटीन ईयर्स ओल्ड हो, ठीक। तो कैसे कंसिडर कर लूँ, ऐसे कुछ इस तरीके से। तो ये पहले जो है आप हो फाइव इयर्स ओल्ड, अब आप लोग जो है बड़े होते जा रहे हो एंड मान लो कि आप लोग जो है अब एटीन ईयर्स ओल्ड हो, ठीक। तो जब आप बड़े होते गए from five years to eighteen years old, क्या ऐसा हुआ कि आपके माँ बाप ने जो है दूसरा सिर लाया और आपके सिर के ऊपर रखा, then after आप लोगों की जो है हाइट वो इंक्रीज़ हुई? नहीं ना, ऐसा मत हुआ। या ऐसा आ, क्या किसी के साथ हुआ कि उसके जो है पैरों के नीचे मटेरियल ऐड किया गया, ठीक, ताकि उसकी जो है हाइट बढ़ जाए? मत हुआ ना ऐसा, ठीक है ना। आपका तो हर एक बॉडी पार्ट जो है प्रोपोर्शन के हिसाब से ग्रो किया, ठीक है ना। याद रखना हमारे जितने भी बॉडी पार्ट्स हैं ना, जब हम बड़े होते जा रहे हैं ना तो वो प्रोपोर्शन के हिसाब से बड़े होते जा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि कोई अपनी मर्ज़ी से ही ग्रो कर ले। किडनी तो फिर बन जाएगी कितनी बड़ी, किडनी तो फिर इतनी बड़ी बन जाएगी कि पूरा जो है बेली का जो वॉल्यूम है वो एकोमोडेट कर ले। हार्ट जो है फिर तो उसकी अपनी मर्ज़ी होगी कि वो जो है एक पेन के निब के बराबर बन जाए, वो वैसा कुछ चलता नहीं है, ठीक है ना। तो हर एक ऑर्गन को जो है ग्रो करना है प्रोपोर्शन के हिसाब से, ठीक है ना। तो लिवर जो है अपनी एक रफ्तार जो है वो ग्रो करेगा, बाकी ऑर्गन्स का ख्याल रखते हुए। हार्ट जो है लाइकवाइज, ये तो ये जो चीज़ें जो है जेनेटिकली कंट्रोल्ड होती है, कौन सी चीज़ को कितना ग्रो करना है, ठीक है ना। तो ग्रो होती है प्रोपोर्शन के हिसाब से। तो खैर, लेकिन यहाँ पे जो बात उभर के आती है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ कि ना आपके सिर के ऊपर मटेरियल ऐड किया गया ना आपके पैरों के नीचे, ठीक है ना। तो इसको हम कभी के बार कहते हैं ग्रोथ बाय इंटरसेप्शन, ठीक, कि आपकी बॉडी के अंदर जो है मटेरियल ऐड किया गया। बट बट अब आप ले लो इसी माउंटेन की बात, ठीक, इसी माउंटेन की बात ले लो। फॉर एग्जांपल ये हिमालयन माउंटेन है, ठीक, इसको नीचे से जो है मटेरियल ऐड किया जाता है, ठीक। ऐसा नहीं है कि इसके बॉडी में मटेरियल ऐड कभी नहीं किया जाता है, या चलो टॉप पे ऐड कर सकते हो, ठीक, और बॉटम पे ऐड ऐड कर सकते हो, लेकिन बीच में जो है कभी नहीं किया जाता है। Within the body material add नहीं होता है। And this type of growth we called as accretion, ठीक। यहाँ पे जो है मैंने एक जगह पे जो है वो आप लोग जो है देख सकते हो, called accretion. ठीक, सो नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म में जो ग्रोथ हो जाती है that is by accretion. So hope कि यहाँ तक जो है आप लोगों को ग्रोथ का कॉन्सेप्ट थोड़ा बहुत समझ में आएगा, ज़्यादा नहीं समझ में आएगा, I know, ठीक है ना, क्योंकि आ, कोशिश है यहाँ पे कि आप लोगों को जो है उतना, उतनी टर्म्स बताई जाए, उतने शॉर्ट कॉन्सेप्ट्स बताए जाए कि जब मैं आगे जाके चैप्टर्स उठाऊं तो चीज़ें जो है वो आसान बन जाए, ठीक है ना। तो अगर मैं बिल्कुल ही जो है बेसिक लिमिट पे यहाँ पे चलूँ तो then let me tell you कि अगर आप इस साल का नीट पेपर विजुअलाइज करोगे you will find कि उसने जो है टर्मिनोलॉजी कैसे इस्तेमाल की थी। This the reason जो है मुझे इस तरीके से कुछ चलना है कि जब आप ऑब्जेक्टिव देख लोगे तो आप लोगों को जो है ये सारा टेक्स्ट जो है आपके दिमाग में आना चाहिए, ठीक है ना। This the reason हम जो है बिल्कुल ही बेसिक लेवल पे नहीं चल सकते, ठीक। हाँ, since the process of growth is accompanied by the cells. हाँ, और एक बात, नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म में कौन सा मटेरियल ऐड किया जाता है कुछ अंदाज़ा कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल माउंटेन्स में जो है ऐड किया जाएगा नीचे से वो लावा मैग्मा वगैरह, ठीक है ना, जो कि बना होता है डिफरेंट मिनरल्स का and so on and so forth. But living organisms में जो है ये ग्रोथ हो जाती है, it is by virtue of cell division. किसकी बदौलत हो जाती है? It is by virtue of cell division. Cell जो है अपना नंबर इंक्रीज़ करती है, इंक्रीज़ करने के बाद जो है अपना वॉल्यूम इंक्रीज़ करती है, तो उससे जो है हम कहते हैं कि इरिवर्सिबल इंक्रीज इन साइज हो गया and this what we called as the growth, ठीक है ना। सो, यहाँ पे जो है आप लोगों को ये बात अब पता चलनी चाहिए कि ग्रोथ में जो है ये सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन होना और सेल का जो है ग्रो करना, सेल का जो डिवाइड करना, ये करेक्टरिस्टिक फ्यूचर है किन का, लिविंग ऑर्गेनिजम्स का, ना कि जन किन का, नॉन लिविंग ऑर्गेनिजम्स का। अदरवाइज जब आप कहते हो ना ग्रोथ, ग्रोथ तो दोनों में होती है, मैंने पहले भी कहा, लिविंग में भी नॉन लिविंग में भी। बट अब जब आप आते हो लिविंग ऑर्गेनिजम्स पे, तो लिविंग ऑर्गेनिजम्स पे जो है पहली बात ग्रोथ हो जाती है by virtue of cells, cell division हो गया, irreversible increase in cell size हो जाएगा, this is what we call as the growth, पहली बात। दूसरी बात कि लिविंग ऑर्गेनिज्म में जो है मटेरियल इनके बॉडी के अंदर ऐड किया जाता है, ठीक है ना, न कि जन बाहर से, न सिर के ऊपर न पाँव के नीचे, ठीक है ना। लाइकवाइज अगर आप इसके बजाय नॉन लिविंग ऑर्गेनिजम्स को देखोगे, you will find there कि मटेरियल जो है या तो टॉप से या तो बॉटम से जो है ऐड किया जाएगा, एंड उस टाइप ऑफ ग्रोथ को हम कहते हैं it's growth by accretion.
एंड आप लोगों की जो ग्रोथ है, लिविंग ऑर्गेनिजम्स की जो ग्रोथ है, it is growth by interception, ठीक। सो यहाँ पे जो है आप लोगों को ये बात याद रखनी है कि ग्रोथ बाय एक्रीशन हो, इंटरसेप्शन हो, उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, but growth it's by virtue of cell division, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो चलते हैं नेक्स्ट पे। Another defining feature of living organisms is ordered complexity. Living things are both complex and highly ordered. The body of an animal is composed of many different kinds of cells and each cell has a complex molecular structure. Many living things may also be complex, but they lack the degree of ordered complexity found in living organisms. क्यों पढ़ा मैंने, ठीक है ना। अब देखो, फॉर एग्जांपल मैं थोड़ा बहुत जो है आप लोगों को इस तरीके से कहूँ कि नासा है ना, नाम सुना है? I think वो नेशनल एरोनॉटिक्स स्पेस एजेंसी शायद, ठीक है ना। तो नासा आपको कहती है कि चूँकि आप बायोलॉजी स्टूडेंट हो, मुझे एक ऐसा मॉड्यूल दे दो, ठीक, जिसको मैं अपने रोबोट्स में या अपने सैटेलाइट्स में जो है फिट कर लूँ एंड मैं ढूंढ लूँ कि क्या मार्स पे लाइफ है, ठीक। फिर से सुन लो, नासा कहता है आप लोगों को, आप बायोलॉजी स्टूडेंट्स हो, ऐसा मॉड्यूल जो है तैयार करके दे दो जिनको मैं, जिसको मैं यूटिलाइज करके मार्स पे लाइफ ढूंढ लूँ, ठीक। कौन सी चीज़ दोगे उससे? तो सोच लो कौन सी चीज़ दोगे। चीज़ क्या देनी है? कोई कैरेक्टरिस्टिक बताना है किसका? लाइफ का, कि अगर आपको ये कैरेक्टरिस्टिक वहाँ की चीज़ों में मिलता है तो मान लेना वहाँ पे लाइफ है, ठीक। अगर आप ग्रोथ दोगे, मैंने तो अभी भी कहा कि ग्रोथ तो बाकी चीज़ों में भी होती है, चल नहीं सकता है, ठीक। अगर आप मेटाबॉलिज्म दोगे, ठीक, metabolism, metabolism means catabolism and anabolism, ठीक है ना, जिसमें चीज़ें जो है टूटती है और बनती है, वो तो नॉर्मल केमिकल रिएक्शन हुई, हर एक जगह पे मौजूद है, वो भी नहीं चलेगी फिर। बट अगर आप उससे कहो कि ये जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स है, जो भी जानदार चीज़ है, इसका जो जिस्म है ये तो सेल्स का बना है, ठीक, इसकी जो बॉडी है किसकी बनी है? सेल्स की। और इसकी बॉडी में सेल्स का जो है एक ऑर्डर है, क्या है? एक ऑर्डर है।
ठीक। अगर आपको ये ऑर्डर वहाँ पे मिलता है, आप किसी चीज़ को एनालाइज करते हो और आपको ये डेफिनेट ऑर्डर वहाँ पे मिलता है, तो मान लेना कि ये जो है ऑर्गेनिज्म, तो मान लेना कि इस प्लेनेट पे जो है लाइफ है। फॉर एग्जांपल अगर मैं आप लोगों का कोई भी टिश्यू निकाल दूँ, फॉर एग्जांपल आप लोगों का ब्लड निकाल दूँ, तो ये बात क्लियर है कि आप लोगों के ब्लड में मुझे जो है सेल्स मिलनी चाहिए। क्या मिलनी चाहिए? सेल्स। कौन सी? आरबीसी। कौन सी? डब्ल्यूबीसी। कौन सी? प्लेटलेट्स। ठीक। लाइकवाइज मुझे इसमें जो है वाटर मिलना चाहिए, मुझे उसमें जो है प्रोटीन्स मिलने चाहिए, ठीक, मुझे उसमें जो है मिनरल्स मिलने चाहिए, ठीक। लाइकवाइज अगर मैं आपका और कोई टिश्यू जो है एनालाइज कर सकूँ, फॉर एग्जांपल आपका जो है हार्ट या लिविंग ऑर्गेनिजम्स का जो है मैं हार्ट के टिश्यू को जो है एनालाइज कर लूँ, तो इस हार्ट के टिश्यू में मुझे जो है मसल्स मिलने चाहिए, ठीक। वो कुछ ब्रांचेड जैसी होंगी, कुछ ऐसी सेल्स होंगी जिनके दरमियान जो है डिस्कस होंगे, ठीक। इस बार आया था नीट में, ठीक, इंटरकैलेटेड डिस्कस। अक्सर लोगों ने लिखा वो जो है वर्टिब्रल कॉलम में जो है या वर्टिब्रीज के दरमियान जो है पाया जाता है, गलत लिखा है, आपके हार्ट में पाए जाते हैं दो मसल सेल्स के दरमियान, ठीक। तो जब मुझे पता है कि आपके टिश्यू की करेक्टरिस्टिक्स ये है, तो इसका मतलब मुझे ये पता है कि आपके टिश्यूज़ या हमारे टिश्यूज़ का जो है एक डेफिनेट ऑर्डर है। एंड रिमेंबर, ये जो डेफिनेट ऑर्डर है ना, it's found in case of living organisms, ठीक। तो अगर समझ में आया ठीक, ना आया जब टिश्यूज़ उठाएँगे तो हर एक बात क्लियर हो जाएगी। अब देखो नेक्स्ट, आपकी टेक्स्ट बुक ने जो है मेंशन किया है, अगर कोई ऑर्गेनिज्म फॉर एग्जांपल, ठीक है, अगर कोई ऑर्गेनिज्म ऐसा हो कि वो अपने एनवायरनमेंट को सेंस कर लेता है, किसको सेंस कर लेता है? अपने एनवायरनमेंट को, ठीक। Sensitivity is a peculiar feature of all living organisms, which is an ability to sense the environment and respond to stimulus. ये अपने एनवायरनमेंट को जो है सेंस कर पाता है। फॉर एग्जांपल अगर फिश है, ठीक, अगर जो है फिश है, ये अपनी इन्वायरमेंट को जो है इसमें ये अंदाज़ा कर पाती है कि ये जो पानी है मेरे इर्द गिर्द, ठीक है ना, इसकी सैलिनिटी क्या है, ठीक, इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ क्या है एंड इसका जो है टेम्परेचर क्या है। तो डेफिनेटली ठीक, फिर तो ये जो है ये तो लिविंग ऑर्गेनिज्म है, ठीक। लाइकवाइज इसी तरह से जो है और किसी ऑर्गेनिज्म को आप ले ले लीजिए, एक इंसेक्ट को ले लीजिए, ठीक। अगर ये इंसेक्ट जो है अपने इन्वायरमेंट को सेंस कर पाता है, ठीक, इसमें जो है ये रह पाता है, इसे ये पता है कि कित, कितना टेम्परेचर है, तो डेफिनेटली ये तो है लिविंग ऑर्गेनिज्म। कैसे फॉर एग्जांपल अगर आपके वहाँ पे जो है आपके शहर में या आपके जो है एरिया में विंटर आता है, you will find most of the insects are not there, ठीक है ना। फॉर एग्जांपल अगर आप जो है मॉस्किटो को लोगे, ठीक, विंटर में तो एबसेंट है, एंड जो ही जो है समर पीरियड वगैरह जो आता है तो आप देख पाते हो इसे। इसका मतलब कि अपने एनवायरनमेंट को सेंस करना, ये जान लेना कि हाँ ये मेरे ज़िंदा रहने के काबिल है, मैं इसमें ज़िंदा रह सकता हूँ, अगर कोई ऐसी आफत आ जाए तो वो डिटेक्ट कर लेना एंड अपने आप को प्रोटेक्ट करना, ये जो है ये भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स का जो है करेक्टरिस्टिक है। लेकिन हाँ, अब एक बात है, मान लो कि ये एक बेड है, जान लेना, ठीक है ना, इस पे जो है एक आदमी जो है वो कोमा में है, ठीक, उसको पिछले दस साल हो गए कोमा में, आप हाथ लगाते हो तो कोई मूवमेंट नहीं, ठीक। इसका जब बेसिक मेटाबॉलिज्म देखा जाता है तो वैलिड है, ब्रेन सेल्स को देखा जाता है तो लिविंग है। क्या आप इसको लिविंग मान लोगे? बताओ, समझ में आया कुछ? पुश कर लो। मैंने आपको कहा कि अगर ऑर्गेनिज्म किसी एनवायरनमेंट का जो कोई भी स्टिमुलस है उसको रिस्पॉन्ड किए देता है, फॉर एग्जांपल आपके आपके पास जो है कोई आया आपसे बात करने के लिए एंड आप वापस बात कर पाते हो, आप लोगों ने किसी जगह पे डेंजर देखा, आप लोग वहाँ से भाग गए या अपने आप को प्रोटेक्ट किया, तो इसका मतलब जो है आप तो लिविंग हो, ठीक है ना, because you can respond to the stimulus.
एट द सेम टाइम एक बंदा जो है वो बेड पे बैठा है। कहाँ बैठा है? इसको जो है लिटाया गया है। तो जब हम मशीनों की मदद से देखते हैं कि इसका जो ब्रेन है वो तो ज़िंदा है, ठीक है ना? लेकिन ये जो है हमारे किसी भी स्टिमुलस का जो है रिस्पॉन्स ही नहीं दे पाता है। तो क्या आप इसे बता सकते हो कि ये जो ऑर्गेनिज्म है, ये लिविंग है? ठीक? तो आप लोग बताओगे कमेंट सेक्शन में, देखते हैं क्या हो जाएगा। तब तक जो है हम मूव आगे कर लेंगे। ठीक? तो हाँ। अब देखो, चाहे आप लोगों ने ग्रोथ पढ़ लिया तो मैंने कहा नॉन लिविंग में भी है, लिविंग में भी है। मेटाबॉलिज्म की बात हमने की थोड़ा बहुत तो मैंने कहा कि नॉर्मल केमिकल रिएक्शन से अगर आप लोग ये कहते हो कि हमारी सेल्स में जो है हम ग्लूकोज को पायरुवेट में तोड़ पाते हैं, मैं तो आपको यही रिएक्शन जो है टेस्ट ट्यूब में भी करके दूँगा, ठीक है। Does it mean test tube living है? नहीं ना, फिर तो मेटाबॉलिज्म भी ख़त्म। हाँ, ऑर्डर्ड कॉम्प्लेक्सिटी वहाँ पे जो है हमें बहुत कुछ देखने को मिलता है, लेकिन बाकी चीज़ों में भी ऑर्डर्ड कॉम्प्लेक्सिटी है। ऐसा नहीं है कि बाकी चीज़ों में नहीं है, क्रिस्टल्स में भी ऑर्डर्ड कॉम्प्लेक्सिटी है। हाँ, ऑल्दो कि लिविंग के जैसी नहीं है, लेकिन है। या वायरस की बात कर लो, ठीक। तो लाइकवाइज जो है हम कहते हैं कि ग्रोथ है, ठीक है। तो मैंने कहा कि नॉन लिविंग्स में भी है। लाइकवाइज जो है हमने कहा अभी सेंसिटिविटी टू इन्वायरमेंट, ठीक है ना। यहाँ पे भी जो है आप चाहे तो वायरस की बात कर लो, इन्वायरमेंट है में है तो डेड है, आपकी सेल के अंदर चला गया तो लिविंग है, ठीक है ना। तो जब इन्वायरमेंट है तो इन्वायरमेंट में है तो क्या कहोगे, डेड है, ठीक है ना। और जब आपकी सेल्स में है तो क्या है, ज़िंदा है, ठीक है ना। या आपकी सेल्स में मतलब लिविंग ऑर्गेनिजम्स की सेल्स में, ठीक, या हमारी सेल्स में। तो इसका मतलब कि जो भी हम चीज़ें जो है उठा सकते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल जो भी हम चीज़ें जो है डिस्कस कर सकते हैं, चाहे वो ग्रोथ ग्रोथ हो, सेलुलर सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन तो लिविंग ऑर्गेनिज्म में ही खाली होती है, लेकिन जो ऑर्गेनाइजेशन का जो पैटर्न है, हाँ ऑफ कोर्स बाकी चीज़ों में भी जो है देखने को मिलता है, या ऑर्डर कॉम्प्लेक्सिटी जिसको मैंने नाम दिया, ठीक है ना, बाकी चीज़ों में भी मिलता है। लाइकवाइज रिप्रोडक्शन, ठीक है ना। देखो रिप्रोडक्शन से जो है पॉपुलेशन जो है हम इंक्रीज़ कर पाती है, हम अपनी स्पीशीज़ को जो है, हम अपनी रेस को जो है वो कंटिन्यू कर पाते हैं। बट थिंक ऑफ it कि क्या और भी कुछ चीज़ें हैं जो अपना नंबर इंक्रीज़ कर सकती है, ठीक है ना। तो लाइक वाइज मेटाबॉलिज्म का तो मैंने आप लोगों को कहा ही कि अगर आप कहते हो कि मेटाबॉलिज्म है कि हमारी सेल्स में जो है हम ग्लूकोज को तोड़ पाते हैं इंटू पायरुवेट, ठीक।
तो मैंने आपको कहा कि मैं आपको यही रिएक्शन जो है टेस्ट ट्यूब में भी करके दूँ, ठीक। तो डज it mean कि टेस्ट ट्यूब फिर लिविंग है? नहीं। या रेस्पॉन्स टू इन्वायरमेंट, मैंने आपको कहा कि अगर कोई बेड पे कोमा में है तो क्या कहोगे उसे, लिविंग कहोगे कि नॉन लिविंग कहोगे, ठीक। एंड एवोल्यूशनरी एडाप्टेशन, और एक चीज़ होम्योस्टेसिस, लाइफ को बैलेंस करना, ठीक है ना, लाइफ प्रोसेस को बैलेंस में रखना, ठीक है ना, या life span and life cycle, ठीक है ना, लाइफ स्पैन कितना है, कितने टाइम तक ज़िंदा रहेगा, एंड लाइफ साइकिल जो है रिप्रोडक्टिव साइकिल में जब ये जो है आ जाता है। तो अगर आप करीबन करीबन इन सारी टर्म्स में देखोगे कि हर एक टर्म जो है पूरे तरीके से लाइफ को डिफाइन कर नहीं सकती है, ठीक है ना। तो this is the reason जो है हम कहते हैं कि ये जो डेफिनेशन है, ठीक है ना, while studying the above uh, characteristics of life, one must know that many of these characters are challenged in a debate on defining the term life, ठीक है ना। तो सो द टर्म लाइफ जो है it defies simple definition. So आप सिंपली इसे ऐसे डिफाइन नहीं कर पाओगे कि मैं जो है उस ऑर्गेनिज्म को जो है लिविंग कहूँ या उस चीज़ को लाइफ कहूँ, जब भी इस ऑर्गेनिज्म में है तो ये कैरेक्टर्स हो तब जाके जो मैं इसे लाइफ कहूँ। No, it's hard to define. And पता है बहुत बड़ी प्रॉब्लम है क्या कि यहाँ पे जो है, यहाँ पे जो डिबेट है ना, डिबेट कि कितना कर लूँ मैं आप लोगों से, ठीक है ना, वो बज़ात खुद लिमिटेड है, ठीक, वो बज़ात खुद लिमिटेड है। तो दिस इज़ द रीज़न मैं जो है आप लोगों को थोड़ा शॉर्ट में ही कह दूँ, बट रिमेंबर जो जो हम आगे चलते जाएंगे things will be clear to you, क्योंकि बहुत सारी जगहों पे मैं आगे जाके छेड़ने वाला हूँ कि क्यों जो है मैंने लाइफ के लाइफ की डेफिनेशन के साथ जो है ये रिलेट करता हूँ, ठीक है ना। तो लाइकवाइज हम जो है आज के इस शो को जो है यहाँ पे अब स्टॉप किए देते हैं। तो आप लोगों को जो है वो आप लोग जो है वेट जस्ट वेट, हाँ, तो हमने जो है the living world उठाया चैप्टर, तो इसमें जो है आप लोगों ने लाइफ के बारे में पढ़ा, तो पहला टॉपिक था। कल जो है हम नेक्स्ट टॉपिक उठाएंगे जो इसके बाद में होगा, ठीक है ना। And we will continue this till we will complete first our 11th text book, then we will go for 12th text book, ठीक है ना। तो कमेंट में लिख सकते हो अगर किसी जगह पे जो है प्रोग्रेस करने की ज़रूरत है, या मैं ज़्यादा तेज़ पढ़ाता हूँ, या आपको टर्म समझ में नहीं आती है, ठीक है ना। ये तो पहली ही क्लास है, पहली ही क्लास में अभी मुझे जो है खुद क्रिटिकल लग रहा है कि आप लोगों को कितना पता है, ठीक है ना। चूँकि एक टीचर को बेहतर पता होता है कि लास्ट ईयर्स जो है, आपकी लास्ट तीन चार ईयर्स जो है, वो तो कोविड के साथ और बाकी प्रॉब्लम्स के साथ जो है वो गुजरी है। आप लोगों को जो है कितने टर्म्स पता होंगे, मेरे लिए भी चैलेंज है अब, ठीक है ना? अब दिस द रीज़न कि कुछ चीज़ों को जो है मैं कोशिश करता हूँ कि यहाँ पे इग्नोर हो जाए, ठीक है ना? तो यहाँ पे तो हमने वैसा कुछ भी नहीं किया, ठीक है ना? बट स्टिल ताकि वो वक्त आ जाए कि जब मैं उन चीज़ों को जो है चैप्टर्स में उठा लूँ, ठीक है ना? ताकि आप लोगों के लिए जो है ये बाद में आसान हो जाए। दिस द रीज़न अगर आप चाहते हो कि ये सेशन जो है और ज़्यादा ब्यूटीफुल बन जाए, और ज़्यादा उस तरीके से जो है प्रेजेंट किया जाए जिसे जो है आप लाइक कर सकते हो, तो आप जो है मेरे कमेंट में जो है कमेंट बॉक्स में जो है वो लिख सकते हो। इंशाल्लाह जो है then after will go and will update it, will make it more interesting and with this जो है हम आज का सेशन जो है वो कंप्लीट करते हैं।